गुड मोरिंग फ्रेंड हमारे चैनल 0.91 में आपका स्वागत है यह करेंट अफेर्स का प्रैक्टिस से तीन है अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करने चलिए वीडियो को शुरू करते हैं इसका आप ने पार्ट फर्स्ट और सेकेंड नहीं कुछ राइस काइब करना ना भूले चैनल का नाव है 0.91 चलिए आज का पहला कुश्चन देखते हैं 36 वे इंटरनेशनल जियो लॉजिकल कांग्रेस सम्मेलन का अवजन कहा होगा इसका राइट ओप्सन हो जाएगा यह नहीं दिल्ली में कहा होगा नहीं दिल्ली में होगा नेश्ट कुश्चन देखते हैं फ्रिंड बुक से रिटरेट एक कुश्चन एक्जाम में जरूर पूछा जाता है राहुल बजाज एन एक्ष्ट्रा ओर्डिनरी लाइफ नामक पुस्तक को किसने लिखा है जिसका राइट एंसर क्या हो जाएगा उप्सन नमबर सी गीता पीरामल किसने लिखा है गीता पीरामल ने कि देखते हैं कि वर्ल्ड हैपिनेक्स इंडेक्स 2022 के अनुसार सीर्ष देशों की सूची में कि यहां पर सीर्ष सहिए कि सीर्ष देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर रहा है भारत कौन से स्थान पर रहा है गरायट ओप्सन क्या हो जाएगा बी 136 राइंग पे रहा है इसको कुछिन देखते हैं टाटा कंसल्टेंसी सेर्विस इसको टीसेस बोलते हैं इसके CEO और MD कौन बने है CEO और MD कौन बने है तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा आप्सन ए राजेस गोपिनात कौन बने है राजेस गोपिनात CEO और MD बने है इसको कुछिन देखते हैं क्रिकेट एसिया कप 2022 खेल का आयोजन कहा होगा चो एसिया कप है उसका आयोजन कहा होगा तो इसका राइट एंसर हो जाएगा भी श्रिलंका में होगा इसको कुछिन देखते हैं फसल विविधी करण सूच कांग शुरू करने वाला भात का पहला राज कौन सा बन गया है इसमें पहला सब्द एड है ये बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंकि से पहला वर्ड उज हो चुका है फसल विविवती करण सुच कांग क्रोप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स शुरू करने वाला भात का पहला राज कौन सा बन गया है जिसका राइट एंसर हो जाएगा 20 मार्श को कब मना गया है बीस मार्श को मना गया है इसका राज पहला है निर्यात तैयारी सुच कांक में कौन सराज पहला है तो कौन सराज पहला है इसका राइट एंसर हो जाएगा सी गुजरात कौन सो हो जाएगा गुजरात नी तैयाग दोरा जारी निर्यात तैयारी सुच कांक में कौन सराज पहले है तो गुजरात पहले है देखते हैं चिन्नाई सुपर किंग के नए कप्तान कौन बने है तो ये रवीन जड़ेजा बने है रवीन जड़ेजा बने है देखते है ये अबोर्स रिएक्टेक क्वेस्चन भी बहुत इंपोर्टेंट होते है जरूर एक्जाम में पुछे जाएंगे हाल ही में सेंटरल बैंकिंग पुष्कार 2022 में गवर्नर आफ दा इयर का पुष्कार किसे मिला है गवर्नर आफ दा इयर का पुष्कार किसे मिला है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा मार्यो मार्सेल्स क्या हो जाएगा मार्यो मार्सेल इसका राइट एंसर हो जाएगा देखते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट कुश्चन लिए गए हैं यह आपका रिवीजन हो रहा है आपने करेंट रफस बहुत पढ़ा होगा तो यह एक टेस्ट है चले देखते हैं हाल ही में दस दिवसी महस्व भारत भाग विधाता का उधगाटन किस ने किया है दस दिवसी भारत भाग विधाता का उधगाटन किस ने किया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा इसमिति हिरानी जी ने दस दिवसी महस्व भारत भाग व सकतिधास जी ने वद्गाटन कहां किया है इसका उध्गाटन कहले है बैंगलोरू और सब्सक्राइब है अक жд ilomina कि नाटो होली में नाटो ने महा सच्च व जंस इस्टार्ड टेन बर्ग का कारकाल कितने वर्ष भढ़ाया है यह जो नाटो के महा सच्च कौन है कि एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है जैट कुछन देखते हैं हाल ही में प्रतिव्यक्ति आय के मामले भारत में पहला राज कौन सा है हाल ही में प्रतिव्यक्ति आय के मामले में कौन सा राज पहला है कौन सा राज पहला है तो कौन सा हो जाएगा इसका राई टेंसर क्या हो जाएगा इसका राई टेंसर हो जाएगा savings check कि हाल ही में भार्क इंडिया का नए अध्यच्ष किसे नित क्या गया है। इंडिया का नया अध्यच्ष किसे नित क्या गया है। इसका बार्क का deform फुर comprend क्या हफता है भाभा atomic resep Centre । किसे निट किया गया है तिसका राइट एंसर हो जाएगा बी ससी सिन्हा को निट किया गया है बार का नया अध्यक्षे हाल ही में तीन दिवसी उत्तरपूर उस्सो इसान मंथन का उध्घाटन कहा हुआ है हाल ही में तीन दिवसी उत्तर पूर उस्सो हिसान मंथन का उध्धाटन कहां हुआ है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा नई दिल्ली ओप्सन नंबर भी सही होगा मैं इसक्वेशन देख लेते हैं आप जरूर देख लीजिएगा आपका कितना सही हो रहा है दबुक और बिहारी लिट्रेचर नामक पुस्तक किस ने लिखी है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा और सन नंबर सी अभय के किस ने लिखी ही अब है के ने लिखा है कहां की पुलिस ने संडे स्ट्रीट पाहल शुरू की है संडे स्ट्रीट पाहल शुरू की है कहां की पुलिस ने संडे स्ट्रीट पाहल शुरू की है तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा A. मुंबाई ने मुंबाई ने पहल शुरू की है Next question देखते है हाल ही में Night Prank द्वारा जारी Global Home Index 2021 में पहला इस्थान कौन प्राप किया है फिर जो ये index होते हैं इन से related question exam में बहुत बहुत पूछ हो जाते हैं इसको बहुत ध्यान दीजिएगा और ये top question ही हम इने इसमें select किये है तो Night Prank द्वारा जारी Global Home Index 2021 में पहला इस्थान किस ने प्राप्त किया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा C. तुर्की ने प्राप्त किया है इस्कोशन देखते है Formula One बहरीन ग्राइट पिक्स 2022 का खिताब किस खिलाणिंग ने जीता है Formula One बहरीन ग्राइट पिक्स 2022 का खिताब किस खिलाणिंग ने जीता है तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा B. Charles लेकरल किसने जीता है 24 लेकरन ने जीता है निश्कोशन देखते हैं कि एसीन क्रिकेट परिशत के अध्यक्ष कौन बने हैं एसीन क्रिकेट परिशत के अध्यक्ष कौन बने हैं तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट हो जाएगा जै साहजी बने है कौन बने हैं जै साहजी एसीन क्रिकेट परिशत के अध्यक्ष बने है आल इंडिया स्वरी आल इंगलेंड ओपन बैमिंटन चेंपियस्टीप 2022 में एकल पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है इसका राइट एंसर हो जाएगा किसने जीता है जो एकल पुरुष एकल खिताब है आल इंगलेंड ओपन बैमिंटेशिप का कि इसको देख लेते हैं बहुत इंपोर्टन कुश्चन है किस देश के वह ज्यानिक ने अंत्रिक्ष में उपग्रोहों को नष्ट करने के लिए रिलेटिविस्टिक क्लाइट इस्टान एंप्लिफायर नामक लेजर हथियार तयार किया बहुत इंपोर्टन कुश्चन है यह यहां पर आप देख लेना रिलेटिविस्टिक क्लाइट इस्टान एंप्लिफायर नामक लेजर हथियार विक्षित किया है तो किस देश ने व कोल्ड रिस्पॉंस 2022 का आजन कहा हुआ है जो नाटो देश है उनका एक सेन अभ्यास है कोल्ड रिस्पॉंस इसका आजन कहा हुआ है जिसका राइट एंसर हो जाएगा बी नारवे में हुआ है नेस्ट कुछन देखते हैं राष्ति ई विधान एप्लिकेशन कारेक्रम के माध्यम से पेपर लेस मोड में विधान सवा सत्र आवजित करने वाला देश का पहला राज कौन सवा है देश का पहला राज कौन से बन गया है यह विधासवा पेपर लेस मोड मतलब डिश्टल टाइप का विधासवा लॉंच किया गया है तो इसका क्या हो जाएगा एंसर इसका एंसर हो जाएगा नागा लेंड ऐसा राज बन गया है जो पेपर लेस विधासवा अवजित किया है किस क्रिकेटर को मालदीव सरकार ने प्रतिष्ठित इस्पोर्ट आइकान पुरुसकार से सम्माइद किया गया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा भी सुरेश रहना को पुरुसकित किया है इसको देखते हैं फिर्ण यह थैटी क्रिश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट है यह आएंगे आएंगे जब जरूर कर लीजेगा एक्जाम से पहले इसका एक वार रिविजन जरूर करके जाएगा उत्राखंड के मुखमंत्री कौन बने है उत्राखंड के जो नए मुखमंत्री भी कौन बने है ते पुसकर सिंग धामी बने है कौन बने है पुसकर सिंग धामी बने है सेंग भ्यास से एक कुष्चेंट जरूर आता है इसको जरूर करके जाइए गाय लामि टाई 2022 संयूग सkेंभ्यास का भारत और देस के बीच हुआ है लामि टाई 2022 संयूग सइनब भ्यास का घुजन बारत किस के बीच किया गया है तो कौन सीस हंते एंसर किया गया सेलेस किसके बीच किया गया औस नमबर सी है बिएनपी परिवास open टूर्णमेंट 222 का आयोजन कहा हुआ है बिएनपी परिवास open tennis tournament का आयोजन कहां किया गया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा कभी कैलीफोनिया में किया गया है किया गया है कि आज का यह हमारा आखरी क्वेश्चन है कि एक जान से पहले एक बार रिविजिन करके जरूर जाएए दोस्तों इसमें से जरूर क्वेश्चन आपको आएगा विस इंडूर चैंपिएनशीब दोहजर बाइस में 15.74 मीटर लंबी चलंग लगा कर किस खिलारी ने विस्ली कॉड बनाया है इसका राइट एंसर के हो जाएगर दोस्तों इसका राइट एंसर होज़ए ए यूली मार रोजास यूली मार रोजास ने विस्व रिकॉर्ड बनाया है अगर आप हमारे चैनल में नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले हमारा चैनल का नाम है 0.91 यह प्रैक्टिस सेट 3 है और मार्च महीने का अगला प्रैक्टिस सेट 4 लाएंगे उसमें 30 30 plus question होगे most important question होगे जो कि next exam में पूछे ही जाएंगे तो अगर दोस्तों आप हमारे चैनल में नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले 0.91 हमारा चैनल है तो आज के लिए इतना ही हम नेस्ट वीडियो में मिलते हैं थैंक्यू बेरी मैं